अनुवेश, बताएँ कौन से stock से जुड़ी खबर आप लेकर आए हैं, क्या खबर है और कौन सा सेक्टर यहाँ से इंपैक्ट होगा?
जी नेहा, सबसे पहले गुड मॉर्निंग। HAL यानी कि डिफेंस सेक्टर से जुड़ी हुई एक बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। अगर माना जाए हमारे सोर्सेस की तो एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर जो है, जो लगभग 250 की मात्रा में हिंदुस्तानी सेना में, हिंदुस्तानी वायु सेना में अभी उपलब्ध हैं, अभी वो अपने कार्यरत है। ये लोगों की एज हो जा रही है एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर की, तो इनको फेज आउट करने के लिए हिंदुस्तानी सेना जो है उनको एक मल्टी रोल कॉम्बैट हेलीकॉप्टर की ज़रूरत है, जिसके लिए HAL जो है वो एक Indian multi role helicopter I M R H की डेवलपमेंट करने जा रहा है, जिसको कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी पे जल्द ही अप्रूवल मिलने की अंदेशा बताया जा रहा है। अगर इस हेलीकॉप्टर की सिक्योरिटी क्लियरेंस की बात की जाए तो सी सी एस से इसको जल्द अप्रूवल मिलने की संभावना बताई जा रही है। इसके डेवलपमेंट फेज के लिए यहाँ पे दस हजार करोड़ जो है सरकार की तरफ से दिया जाएगा, इंडियन डिफेंस के तरफ से दिया जाएगा, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से। वहीं पे यहाँ पे अगर जो नंबर ऑफ हेलीकॉप्टर्स जितने की जरूरत है, जितना बनाया जाएगा, लगभग 300 ऐसे हेलीकॉप्टर हैं जिसको बनाया जाएगा। एक 10 साल के पीरियड के अंदर ये डेवलप करके इसका मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर दिया जाएगा, ताकि फेज वाइज जो 250 एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर्स है जो हिंदुस्तानी सेना में आज के डेट में इस्तेमाल किए जा रहे हैं उसको फेज आउट किया जाना शुरू किया जा सकता है। इसी के साथ साथ ये डेजर्ट में और हाई ऑल्टीट्यूड में दोनों ही जगह पे इस्तेमाल में लाया जाएगा। इसी के साथ साथ एक हेलीकॉप्टर का जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है, क्योंकि अभी ये बताया नहीं जा सकता क्योंकि ये डेवलपमेंट फेज में जाने वाला है, तो इसका 250 से लेके 300 करोड़ के बीच में ये हेलीकॉप्टर एक एक की वैल्यू आ सकती है। और ऐसे 300 हेलीकॉप्टर ऐसे हैं जिसको हिंदुस्तानी सेना की और वायु सेना की जरूरत है।
जी। हम्म। ओके, चलिए, तो HAL के लिए एक और बड़ा ऑर्डर आता हुआ भारतीय वायुसेना की तरफ से, उस खबर पर रहेगी नजर। धन्यवाद अनुवेश, वो एक्सक्लूसिव जानकारी दर्शकों के लिए लेकर आने के लिए।